नमस्ते ओम शांति आप सब श्रोताओं को। आपको स्वागत है आपके channel seek the soul the truth lies within. ये एक यूट्यूब का चैनल है। जो भी श्रोता इसको इंस्टाग्राम पे सुन रहे हैं वो इस seek the soul the truth lies within channel पे जाकर के आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पे आप योगासन्स, डाइट, रिलेशनशिप्स के बारे में भी और साथ ही साथ आपका स्लीप पैटर्न्स के बारे में भी सीख सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस हैं, 400 से ज़्यादा वीडियोस हैं, सब जाकर आप चेक कर सकते हैं वहाँ पर। तो आज का जो वरदान है वो है 203, 204 दिन का सॉरी वरदान। और इस वरदान में परमपिता परमात्मा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करते हैं जिसके ऊपर मैं भी बहुत मेहनत कर रहा हूँ। मेहनत तो नहीं करनी चाहिए, परमात्मा से मोहब्बत हो तो फिर मेहनत खत्म हो जाती है, लेकिन फिर भी ये एक मेरी कमी कमजोरी है जिसको मैं पार करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखें आज परमपिता परमात्मा बात किस चीज़ के बारे में करते हैं। तो बाबा कहते हैं आज के वरदान में अमृत वेले की मदद। यस, अमृत वेला एक ऐसी चीज़ है जिसमें मेरी पूरा पूरी पूरी मेरी मेहनत है, पूरा फोकस है। इस एक चीज़ को अगर पार कर लिया तो जीवन पार हो जाएगा। मेरा तो होगा ही होगा, आप भी अगर कर पाए तो आपका भी पार हो जाएगा। तो अमृत वेले की मदद व श्रीमत की पालना द्वारा स्मृति को समर्थवान बनाने वाले समर्थी स्वरूप भवा। सिंपल टर्म्स में अगर आप अमृत वेला करते हैं, मतलब कि सुबह आप चार बजे अगर उठ जाते हैं और उस समय आप परमात्मा की याद में मेडिटेशन करते हैं, तो आप और श्रीमत पालन करते हैं, परमात्मा जो गाइडेंस दी है, डायरेक्शन दी है कि सुबह उठ जाओ बच्चे और मुझे याद करो, ताकि तुम्हारे जो पाप हैं पिछले जन्मों के और इस जन्म में जो जो तुमने पाप किए हैं वो खत्म हो और तुम्हारा मन जो है बिल्कुल ब्राइट हो जाए और शाइनिंग हो जाए, बिल्कुल चमकदार हो जाए, ताकि तुम कुछ और गलत काम ना करो और जो भी कार्य करना है उसको फटाफट कर पाओ। आपका मन बुद्धि बिल्कुल स्थिर हो जाता है और बिल्कुल तेज हो जाता है अगर आप सुबह चार बजे उठते हैं। एक्सपीरियंस करने की बात है, स्टार्टिंग में मुश्किल लगेगा लेकिन एक्सपीरियंस करना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को। मैं खुद इस चीज़ को एक्सपीरियंस करने की कोशिश कर रहा हूँ, कभी उठ पाता हूँ कभी नहीं उठ पाता हूँ। इसी चीज़ में मेरा युद्ध चल रहा है, इस युद्ध से मैं बाहर निकलना चाहता हूँ और विजयी बनना चाहता हूँ। आपके लिए भी मेरी शुभकामना है। तो बाबा चाहते हैं कि समर्थवान हम केपेबल बन जाते हैं, हर कार्य को हम आगे आराम से कर पाते हैं। इसके विस्तार में चलेंगे अब। बाबा कहते हैं अपनी स्मृति को समर्थवान बनाना है व स्वतः स्मृति स्वरूप बनना है। अपनी स्मृति को समर्थवान, कि हम परमात्मा की याद में रहते हैं तो उससे जो ताकत मिलती है वो ताकत को हम अपने अंदर भर पाएं, उसको अगर करना चाहते हैं हम, ताकि हमारे अंदर सुख शांति हो और पूरा दिन वो सुख शांति मेंटेन हो और हम सुख शांति से सारे काम अपने कर पाएं, वो चीज़ अगर हम चाहते हैं और स्वतः स्मृति स्वरूप बना बनना है। अगर सदा ही परमात्मा की याद में हम रह पाए पूरा दिन, आप सोचिए जरा, अगर आप पूरा दिन परमात्मा की याद में रह पाते हैं तो कितनी अच्छी बात है। आपसे कोई पाप नहीं होगा, कोई विकर्म नहीं होगा।
तो अमृत वेले के समय की वैल्यू को जाने। अमृत वेला का जो समय है उसकी वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं तो समझता ही समझता हूँ, पर वही है कभी कभी आलस्य हो जाता है, कभी कभी लेट हो जाते हैं, कभी खान पान ज़्यादा हो जाता है, ज़्यादा भारी खा लिया खाना तो अगले दिन मुश्किल होता है उठना। ये सारी चीज़ों के ऊपर कंट्रोल आस्ते आस्ते जब होता जाएगा तो फटाफट मेरा अमृत वेला भी अच्छा और आपका भी होता शुरू हो जाएगा। जैसी श्रीमत है उसी प्रमाण समय को पहचान कर समय प्रमाण चलो तो सहज सर्व प्राप्ति कर सकेंगे और मेहनत से छूट जाएँगे। तो परमात्मा ने जो हमें श्रीमत दी हुई, श्रीमत मतलब कि गाइडेंस दी हुई है, हाईएस्ट गाइडेंस, गॉडली गाइडेंस, परमात्मा भगवान की गाइडेंस है कि ऐसे बच्चे ऐसे करो, ऐसे ना करो, ऐसे करोगे तो पाप बढ़ेगा, ऐसे करोगे तो पाप खत्म होगा। ये परमात्मा की हमें श्रीमत मिली है। तो अगर उसके समय प्रमाण करें, उसको पहचान करके करें, तो परमात्मा करें कि सहज सर्व प्राप्ति कर सकेंगे। अब सब सर्व प्राप्ति तो इंसान क्या सोचता है, भगवान हमें धन दे देगा, भगवान हमें हस्बैंड दे देगा, वाइफ दे देगा, बच्चा दे देगा हमें। परमात्मा कहते हैं ये तो बात की बात है, पहले आपके जीवन में सुख शांति आ जाएगी, खुशियां भर जाएंगी और फिर वो सुख शांति और खुशियों की शक्ति से तो आप आगे बढ़ पाओगे। अगर आप दुखी हो, अशांत हो, असंतुष्ट हो और फिर किसी कार्य को करो तो चाहे भगवान की दस गुना पूजा करो, पूरे आरती लगाओ, तब भी आप आगे बढ़ नहीं पाओगे जीवन में। परमात्मा ही कहते हैं। फिर परमात्मा कहते हैं अमृत वेले के महत्व को समझकर चलने से हर कर्म महत्व प्रमाण होंगे। तो हम जैसे प्रायोरिटी रखना चाहते हैं, अब सुबह अगर लेट उठ रहे हैं तो हमें पता नहीं होता कि क्या पहले करें, हबड़ तबड़ होती है, अरे पहले खाना खाऊं कि पहले ऑफिस के लिए तैयार हूं, अरे पहले बिजनेस के लिए तैयारी करूं कि पहले एक्सरसाइज कर लूं, सब कुछ हौच पौच, मतलब कि सब कुछ खिचड़ी बन जाता है। तो मूड कैसा रहेगा, चिड़चिड़ापन रहेगा। कोई चाहता है कि आप ये करो, उनकी भी तो इच्छाएं होती कि भैया आप इस, इस, इस समय पर ये उनका काम कर दो, आप बोलते नहीं मेरे को पहले मैं अपना काम करने दो, बहुत हौच पौच हो जाता है और उसी में आपके झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं अमृत वेला उठ जाओ तो चार घंटे, जो इंसान आठ बजे उठता है, चार बजे अगर कोई उठ जाए तो चार घंटे आप अपने जीवन के आपने अपने बना लिए, बाकी सब सोते रहें सोते रहें, लेकिन आपने चार घंटे गेन कर लिए। चार घंटे में क्या क्या कर सकते हो आप, MEDITATION कर सकते हो, आप स्पिरिचुअल स्टडी कर सकते हो पंद्रह बीस मिनट की, आधे घंटे की। उसके बाद में आप अपना एक्सरसाइज कर सकते हो, योगासन कर सकते हो, इस चैनल में सब कुछ दिया हुआ है, योगासन कर लो आप। उसके बाद में फिर आपको फ्लेक्सिबिलिटी अपनी बढ़ा सकते हो, खान पान के ऊपर फोकस कर सकते हो। आप नौ बजे के पहले खाना खा सकते हो, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। नौ बजे के बाद खाना खाने से एसिडिटी होती है, मोटापा बढ़ता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। इस चीज़ पे फोकस करिए आप। तो परमात्मा कहते हैं बहुत फायदे हैं, ये प्राप्तियां भी होती हैं। तो उस समय विशेष साइलेंस रहती है, कोई उठा नहीं होता है, चिड़ियाएं भी सो रही होती हैं, सब सो रहे होते हैं। हाँ, यहाँ पर दार्जिलिंग में तो यहाँ पे जो मॉस्क है, मॉस्क जो मस्जिद है, वहाँ से आ, वहाँ से आजान होता है, मतलब कि वहाँ से पुकारते हैं, अल्लाह अकबर कहते हैं, तो वो लोग भी उठ जाते हैं जल्दी, वो भी महत्व को समझते हैं। फिर परमात्मा कहते हैं इसलिए सहज स्मृति को समर्थवान बना सकते हो। इसलिए उस समय कोई और डिस्ट्रैक्शन नहीं रहती। आपको उस समय थोड़ा सोचना पड़ता कि मैं खाना क्या खाऊं या मैं अभी कौन सी कमाई करूं, क्या बिजनेस करूं, नहीं सोचना पड़ता। उस समय आप अपने साथ रहते हो, अपने ऊपर टाइम स्पेंड कर पाते हो। सबसे इंपॉर्टेंट है, हम अपने साथ ही टाइम नहीं स्पेंड करते। आप आठ बजे उठेंगे तो सारे लोग आपसे एक्सपेक्टेशंस रखेंगे, आपको सबसे बात करनी पड़ेगी, गृहस्थी चलानी पड़ेगी, बिजनेस चलाना पड़ेगा, तो बात करना पड़ेगा। आपका अपने लिए टाइम कब है? वो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है चार बजे का। सुबह उठ गए, सब लोग सो रहे हैं, कुछ भी नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर कोई और आपके साथ उठ भी जाता है, वो अलग कमरे में MEDITATION करे, आप अपने अलग कमरे में MEDITATION करें, बिना कोई बातचीत करे हुए। कितना महत्वपूर्ण है आप अपने साथ, मेरे मन में संकल्प क्या चल रहे हैं, थॉट्स क्या चल रहे हैं पूरे दिन में, कल अच्छा क्या किया, बुरा क्या किया, आज अच्छा क्या करना है मुझे, सब कुछ आप सोच पाएंगे। मतलब कि आप अपने माइंड को रीप्रोग्राम कर पाएंगे। इसके पहले कि लोग अपने वायरस डालते जाएं आपके अंदर। सुबह उठते हैं, यस, लोग अपने अंदर अपने वायरस डाल देते हैं, चिंताएं डाल देते हैं, वही तो वायरस है। अरे ये नहीं हुआ, अरे वो नहीं हुआ, हस्बैंड कहेगा अरे ये नहीं हुआ, अरे पत्नी कहेगा ये नहीं हुआ, अरे बच्चों को ये करो वो करो, तो कितना वायरस आ जाता है उस समय चिंताओं का, टेंशन का। तो लेकिन अगर आप चार बजे उठे होते हैं तो आप हल्के मन से होते हैं, सोच पाते हैं ठीक ठाक, अच्छा ये करना, ये करना, मुझे ये करना है, तो आप बिल्कुल स्ट्रीमलाइंड हो जाते हैं अपने लाइफ में। मैं भी करना चाहता हूँ अपने जीवन में, कभी हो पाता है कभी नहीं हो पाता, लेकिन मेरा एम है कि बस हर दिन चार बजे उठ पाऊँ। आपका भी ये एम बन जाए तो बहुत सुखद जीवन हो जाएगा आपका। इसके लिए जल्दी सोना बहुत ज़रूरी होता है। दस बजे तक सो जाए रात को, तब हो पाएगा ये पॉसिबल। और खाना बहुत हल्का खाएं रात को, तब हो पाएगा। और टीवी देख करके ना सोएं तो बिल्कुल अच्छा है, नहीं तो रात भर आपको सपने आएंगे और सपने ही आपको ड्रेन आउट कर देते हैं। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान, आप खुश रहें, आप सुखी रहें, आप संतुष्ट रहें। इसके साथ में ओम शांति।